नमस्तार मैं हो जोटी रोजब टीवी में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे साथ हैं देश के मशूर खृत्व चित्व निर्माता श्री सिथात कापची। मैं आपका हादिक स्वागत करती हूं रोजब टीवी की ओस से। और आपको मशूर फिल्म अभिनेता भी रहे हैं, टीवी शोज के प्रजेंटर भी रहे हैं। आपसे मिलकर हमें बेहत खुशी हो रही है। सिधार जी आपसे पहला प्रश्ट है कि आपको जब भी हम देखते हैं, तो हमें नब्बे की दश्ट का वो समय यादा जाता है जब सुरभी की शुरवात हुए थी। और हम सभी नब्बे की दश्ट की हम सभी को अपना वो बच्पन यादा जाता है। लेकिन आज हम जाना चाहेंगे आपके बच्पन के बारे में कि आपके जो शुरुवात हुए गारंभिक जीवन कैसा रहा वो कैसा विज़रा और अब तक आपका जो जीवन है वो किन किन रास्तों से विज़रा है। देखिए ये मेरी खुश का किस्मती है कि आज भी 20 साल बाद सुरुवी याद रखते हैं लोग और आप भी मेरे हिसाब से काफी जवान हैं फिर भी आप अपने बच्पन में इससे प्रेरित हुई हैं सच पुछिय प्रेर तो मैं ही हुआ था और शायद वो कारण है कि मैं खोज में था मैं धूंड रहा था कि मेरी एद्फेश जो है विदेशी एद्फेशन हुई थी और मैं अपने देश को जादा जानता नहीं था तो मैं तो भूंडता था वो मकसद कि मैं समझू कि देश अक्शली क्या है क्यूँए हम दो देशों में रहते हैं हम जैसे लोग एक अंग्रेजों का देश और अपने भारतिय देश तो कभी पता नहीं चलता है कि कौन सा देश क्या है किस देश कि क्या महत्वपूर्ण था है और सच है कि अगर हम ना यहां के रहे ना वहां के रहे तो हम अपनी आप की पहचान की खोज में हैं, धून रहे हैं और हम चाहते हैं, खास तर पर अगर एक्टिंग का काम कर रहे हैं कि लोग जो हमें देखें, वो हमें अपनाएं अगर वो हमें अप्राएंगे नहीं, तो ना हम सफल रहेंगे, ना हमारी आत्मा में कोई शांती आएगी, कि लोगों ने हमको एक्सप्ट नहीं किया, हम विदेशे ही रहें मेरे ग自ठी रहें तो क्या भच्पन पेAR आप विदेश हैं तो कि या विदेश नहीं रहा हूं, कि मेरे जो एजुकेशन्य है पूरी अंग्रेजी माधियम से हुई है, अंग्रेजी बोर्डिंग स्कूल रहा है, मेरी च्पवार्य मत्तवत मेरी, क grip मत्तई ती जो बहुत ही विद्वान थे और कश्मीर के आखरी प्राइम मिनिस्टर भी रहे और मैं उनके साथ कई साल रहा क्यूंकि जब मैं बोर्डिंग स्कूल में था लड़के लड़कियां वहां पर को एजुकेशनल बोर्डिंग स्कूल है रेर है बहुत जादे ऐसे नहीं है वहां पर मैं पढ़ा तो वो जगह थी कसौली तो ये स्कूल एक पहाड़ी पे था और मेरे ग्रैंट पेरेंट्स जो है कसौली में दूसरी पहाड़ी पे रहते थे तो एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी हम भागे रहते थे जब भी छुटी मिलती थी तो मेरे ग्रैंट्पेरेंट्स के साथ मैंने बहुत समय बिताया और बहुत प्रभावित हुआ उनसे जो कुछ भी मुझे एक तरह से ग्यान की खोज की एक तमन्ना मिली वो उनसे मिली सुरभी एक ऐसा टीवी सीरीज था जो कि भारत के विविद छेत्रों का जो एक जहांकी दिखती है वो उसमें दिखाई पुटी है यह ग्यारा सालों तक चला यह बहुत बड़ा कार्या था तो क्या इसकी जो प्रिष्ट भूमी बनी वो पहले सी थी या श्रिंखिला समय के हिसाँ से बनती ही चलेकी आपको पता नहीं चाहे है यह नहीं तो गबराता गया क्या क्या क्योंके लोग मूझे खुछ एथे थे प्रिष्ट पार्या तुम्झे ने तो सब कुछ कवर कर दी अभी क्या रह तुमारे लिए और मुझे भी कुछ पता झनी था तुमारी सोच चले जाए, हजारों दरवाजे कोणते रहें, तो जो इंसान जो उस को पहले यह मालूम था कि इतना जानता नहीं है मोुझाला जब हजार दरवाजे खται Кुले तो उनको यकीन हुआ कि कुछ नहीं मालूम एक्चुली। जो उनको विद्वान भी हैंगे उनको भी नहीं इतना मालूप है क्योंकि वह जदासे जदा ग्यान पर करते हैं थोड़े से छोड़े सी चीज़ों पर फोकुस होता है उनका आम आदमी का जो है फोकुस अलग होता है वो कम से कम ग्यान चाहते हैं बहुत सारी चीज़ों पर अब वो जो एक तरीका होता है बात्चीत करते का वारतलाप का कम्यूनिकेशन का वो होता है कि आपको वो चीज़ को लेना है जो बहुत ज़ादा ग्यान बहुत थोड़ी चीज़ पे है और उसको ट्रांसफर करना है एक आम देश के लिए जिसते हैं कि आपका टेलिविशन आप चलाते हैं कि बहुत चीजों में काफी ग्यान लोगों तक मिलता जाए लेकिन ग्यान उतना ही जितना एक आम इंसान ग्यान करते हैं हाँ और फिर वो तरीके होते हैं उसके कि आप उसमें हसी प्यार यह जो कला होती है लिखने की बहुत बड़ी कला होती है वो जो कल्पनाक से आप जब इस चीज़ को एक कल्पनात्मक रूप में पेश करते हैं तो उसका एक रूप भी बदर जाता है यह बात थी तो हम भी हम भी सीखते ही रहे हम भी सीखते रहे तो सुरुभी के द्वारान भी हम भी अपने देश के बारे में सीखते रहे कम्यूनिकेशन के बारे में सीखते रहे और सबसे जादा जो मुझे एक शांती मिली आखिर दस साल के बाद वो है कि हम अपने आप के बारे में जानते रहे अच्छा सर, यह एक बहुत बड़ा दायत था के उतर, आपने खुद से यह दायत लिया था, जहां तक कोजे पता है, लेकिन कभी आपको इतना बड़ा कार्य करने में, जो कि एक आर्काइब्स था पुरे बईश का, उसको करने में कभी आपको लगा नहीं कि कही हतोस्ताहित ह या मन घबरा रहा है इसको करने में नहीं, देखिए सबसे पहले अगर यह सारी चीजें इतनी डीटेल में प्लैली प्लैन करी होती है, तो वो फिर एक वो एक अलग कार्य होता है, बहुत बिजनरी कार्य होता है, वो अक्सर मिलता ही नहीं है, और कहावत है ना, चलते रहे और कारवान जुड़ता गया, तो बढ़ता गया, तो यह है कि, नहीं, कोई मुझे घबराहत नहीं थी, लेकिन ताज्यूब होता रहा, आश्चरिय कि हमारे देश में इतना क्या है, कितना कुछ है, और इस लेवल की काबिलियत है, तो यह एक जो एक इन्फिरियोरिटी कॉ होता है, कि आप अंग्रेजी नहीं जानते हैं, तो फिर आप तो भी अकल है, आश्चरिय तो कोई बाती नहीं है, यह तो उल्टी बात है, और पहले-पहले, जो मैं अंग्रेजी में बात करता था, मुझे उसमें आनन्ध होता था, लेकिन आज, जो मुझे ऐसे लगता है कि जुभान में, हिन्ध की जुभान में जो लचच है, जो संगीत है, वग आप अगर कोई चीज को जांगे में अगर आप उसी चीज को आप हिन्धी में केdı, तो इसका प्रिंपक्टो पावर है हिन्धी मैं एक एक्टर नहीं हूँ जो दूसरा रोल प्ले कर सकता है मैं सही एक्टर हूँ जो अपने आपको पेश कर सकता है मेरा रूप है जो मेरी पस्नालिटी है उसको कैसे निखारना है वो मैं एक्टिंग कर सकता हूँ लेकिन इतनी एक्टिंग नहीं कि वो मतलब जूटा लगे आपको अपने आप में सच्चाई से किसी के साथ पेशा आना है लेकिन कहीं कहीं आप थोड़ा सा थोड़ा ड्रामा बढ़ा सकते हैं लेकिन वो सच्चाई मवजूद है एक्टिंग में आप एक दूसरी सच्चाई को आपको अपनाना पड़ता है और अपना बनाना पड़ता है वो एक अलग कला है वो लोग जो किसी भी रोल में घुश सकते हैं वो तो उनकी काबिलियत अलग है और हम जैसे हैं कि हमको लगता है कि हमारी अपनी परस्नालिटी इतनी ज़ाधा अपने लिए ताकतवर है कि कोई दूसरे रोल में घुशने की इजाज़ती नहीं देती है तो हम दूसरा रोल करी नहीं सकते हैं हम अपने अपने रोल में अपना ही करते हैं अच्छा और फिर जब सुरिवी का करने का मौका मिला वो भी एक पहचानती है अपने इक अपने दिल में कुछ बात है उसको व्यक्त करना रह है वो ठीक से हुआ मेरे साथ में बहुत सारे बहुत कई अंगेनित लोग के नाम हैं जोनों ने इसको एक सफल सीरीज बनाई लिखने में, डिरेक्शन में, म्यूजिक में, खोज में कि अच्छली पता ही नहीं चला कि किस तरह से यह सब हो रहा था लेकन होता गया, उसब से बड़ी बात थी कि इसली होता गया क्यूंकि लोगों की रुची थी उसमें, वो रुची हर दिन प्रकट होती थी हर रोज चिछियां आती थी, हर रोज उसमें तोफे थी हर रोज उसमें कोई ना कोई सजेशन होता था कि आपने ये किया ये नहीं किया आप हमारे आए हम सब आपका ख्याल रखेंगे हमारी टीम जहां जाती थी उनको बहुत सवागत किया जाता तब मैं कहता था अपने टीम के वालों को देखें भई आप कहीं पर जा रहे हैं आप गाओं में चले जा रहे हैं आप उसकी संस्कृति का ध्यान दीजिए अब ये है कि गर्मी है और वो जो टीवी और फिल्मों की यूनिट्स जो होती है बड़ी इंफॉर्मली ड्रेस करती हैं शॉर्ट्स और टी-शिर्स में घूम रहे हैं टोपिया पैनरी हैं घूम आगे जाने हैं घर के अंदर कुसरे हैं मैंने का आप बिल्कुल ऐसे मत कीजिए आप सेंसिबली ड्रेस कीजिए और सब लोगों की कदर और इजद कीजिएगा और यही रहा और कही बाद में काहनी आई मुझे कि कही लोग जो फिल्मी शूटिंग कर रहे होते हैं वो कहते हैं हम सुरुभी टीम हैं क्योंकि उनको बहुत आसानी से सब कुछ हो जाता था बेशक वो सुरुभी की तरव से आय नहीं थे लेकि कहते थे के हम सुरुभी की शूटिंग कर रहे हैं तो उनको बहुत ही इजद और स्वागत मिलता था लेकिन यही पॉइंट थी हम अपने सारे यूनिट वाले लोग को कहते थे जहां भी आप जा रहे हैं उस जगह की आप कदर कीजिए और आप अपनी जो भी आपकी फिलिंग्स और संस्कृति हैं यहां पर डालिये मत जब आप लोगों का कदर और आदर करेंगे वो भी आपको स्वागत करेंगे आप तो फिल्म डिरेक्शन से ले करके एक्टिंग से ले करके और कविताय लिखते हैं इतनी सारी जो बहुमुखी प्रतिभा है आपके अपके एक व्यक्तित्यों के अंदर है तो इसका जो श्रिजन आपके भीतर आया और आपको महसूस हुआ यह कब महसूस हुआ कि आप इतने सारे काम को कर सकते हैं यह आपमें यह प्रतिभा भी है सब इंटरकनेक्टेड है यह नहीं हो सकता कि आप कभी हैं और उसको मतलब आप पर आक्टिंग की बात नहीं समझते हैं कभी अबसर्फ करता है देखता है और वो समझता है वो समझदारी जो है डिरेक्टर में भी होती है जो डिरेक्टर जिंदगी को देखता है, उसकी नकल करनी है, तो वो भी कर सकता है तो यह है कि मतलब अगर शकल सूरत वैसी नहीं है तो वो अक्टर, आज तो खेले किसी भी शकल सूरत से आप आपकर बन सकते हैं अच्छा है कि आपकी वही नॉर्मल शुगर डैडी की तरह के आपकी शकल नहीं है जो एक शकल जो होती है जो अलग से होती है वो बहुत लोगों को मतलब पकड में लाती है भाती है लेकिन मुझे लगता है कि कला के साथ जुड़े वे बहुत सारी शक्तियां आपको मिलती है यह आपको पहचानना है कि इसमें से आपको किस पे एक्चली फोकस करके आपको अपनी जिन्देगी बितानी है यह एक बात होती है कि मतलब आप समझें कि मैं बहुत बड़ा कभी हूँ जरूरी नहीं है या मैं बहुत बड़ा एक्चर हूँ जरूरी नहीं है सभी चीज का एक जुनून होता है उसके लिए आपको एक प्रहस्चित भी करना पड़ता है और आपको बहुत सारे sacrifices करने पड़ते हैं, तब आप जाके किसी मंदर पर पहुंचेंगे, तो आप में इतना धीरज है, इतनी confidence है, आत्म विश्वास है, कि आप यही करना चाहते हैं, और अगर नहीं है, तो बेतर है, आप नौकरी करिए, यह काम न दीजे, क्योंकि वो कम अ हैं लगबग सबी शेत्रों का फ्शमार्ट किया है, तो आप एक संपून भारत को देखते हैं, समस्हते हैं, उसकी रूम तो आपने क्या महसूस किया, कि भारत क्या है याएं? जैसे की भारत के संकल्पने के बारे में आप कहते हैं, तो वह रजाय जाहेंगे, कि आप के वि जो समय में उस वकट में फिल्मा रहा था काफी कुछ की लेकिन जितना किया उससे ज्यादा बहुत है यहां पे अनंध है भारत और हम देखते हैं कि संस्कृती एक दरिया के तरह बहती है वो कहां पे आप किस चीज को कहेंगे कि वो अतीत है और किस चीज को कहेंगे यह फ्यूचर है और किस चीज को कहेंगे आज है वो खशनों में बदलती जाती है तो मुझे लगता है कि एक डुपकी मारी है जहां पानी आपके आसपास में है वो ही आप जानते है दरिया बहुत विशाल है, मत सोचिए कि आपने जहां पर मतलब दो स्क्वेर फूट पानी देगा तो आपको सब कुछ पता चल गया, नहीं चल गया, यह एक अनंध खोज है और हमारे देश की तरह और भी बहुत बड़े बड़े देश हैं, अफरीका हो या चाइना हो, उनके भी बड़ी बड़ी संस्क्रितिया हैं, उनके भी अनंध सिल्सले हैं, लेकिन हमारे देश का अपनी जगह हैं और हम मैं मानता हूं कि हमारे देश की जो संस्क्रिती है, जो पहले से चली आ रही है वो आज की विश्म में भी बहुत काम आ सकती हैं लोगों के आपको जो लोगों को कम्यूनिकेट करना है वो उनकी आज की जिन्दगी के हिसाब से कम्यूनिकेट करना है आप कल की जिंदधी या विग्यान या विग्यानिक लोगों की जिंदगी से कम्यूनिकेट ने हैं क्योंकि वो सुनने के लिए नगो टाइम है या फो टूंड़ना है कि अगर आप अपनी संस्क्रिती को लोगों तक पहुँचा रहे हैं, क्यों पहुँचा रहे हैं, उसमें कुछ ऐसी बात है, जिससे आपको कुछ फाइदा हुआ और फाइदा ये नहीं होता है कि रुपए पैसों का पैदा है, फाइदा ये भी होता है कि आपको गौरू और एक करीब महसूस होते हैं दूसरों से, तो ये अच्छी चीज है, तो आप अगर उस मकसद से कर रहे हैं, तो वो चलता रहेगा, लेकिन ऐसी बात तो नहीं है कि हमने सब कुछ कबर किया, मुझे तो लगता है बहुत कबर करने का है, रोज मैं सीख रहा हूँ, कल भी मैं हमने कुछ दिखाया, तो वो काफी उनीक था अपने टाइम में, वो कोकनट मतलब के पेड पे चड़ते हैं लोग, वो भी एक खला है, आप और मैं चड़नी के कोशिश करें, हम तो मैं दो फोट भी नहीं चड़ पाएंगे एक पेड पे, वो कैसे चड़ते हैं, तो कल एक म मैं अपहलता है, और वो उन पेड़ों प्र चड़के जो हैं, वो पेड पतले हैं और वो जुगाव होता है, उनका तो वो पदों को पकड़ के तहनियों को पकड़ के उपर चड़के एक पेड से दूशरे पेड पर छ्हलांग मार जक्तिंखने कि फिर आखर में नीचे आत बुछाहें कि भी जोग्रफियन, तरह के लोग, खान-पान वहां के तौर तरीके वहां सब रचेते हैं तो चाहे एक मज़ाख या कॉम्पटिशन जरीए आप कुछ पेश कर रहे हैं तो उसके साथ उसकी कहला के साथ एक संस्कृति भी आपको यादा नंदा दराती है उस जवड़त तो कुछ ना कुछ नहां मिलता ही रहता है अब ही आज हम सरी या काशी में है तो काशी एक तरह से कह सकते हैं मिनी इंडिया पुरी भारत का एक दुरिश्य देखता है काशी के कर दिखता काशी आप काशी को किस तरह से देखते हैं या काशी आप क्या मास्मस काशी की खासियत है कि जो गंगा की मिट्टी जो इसकी देन उसके कारण काशी कई अलग अलग भिन भिन रूप में आपको सामने मिलता है नजर आता है काशी मैंने देखा है कि कास्मिक यूनिवर्स की सेंट्रालिटी भी उसका एक आइडिया है उसका और वही चीज आप देखते हैं कि काशी में बिना सोचे समझे भी आप वो कॉस्मोस को एक्सपिरियंस कर सकते हैं यह एक जगा है ऐसी जगा है मैंने और कहीं ऐसा देखा नहीं है मंदिर बहुत हैं तौर तरीके बहुत हैं लेकिन यह चीज जो सेंट्र आप दी कॉस्मोस की जो एक फीलिंग है और यही फीलिंग को एक पंच क्रोशी यात्रा से इनसान आम इनसान इसका अनुभव ले यह और किसी देश में और किसी श नहीं होगा मेरे इसाब से काशी बहुत ही बहुत ही नॉलिजबल एक ऐसी संस्कृती है जिसमें कई लोग शामिल है बहुत ही सरल है और यह इसकी खूबी है काशी में तो सर जैसे माली में एक और मेरे मन बड़ा क्यूशीटी रहता है कि जैसे आवी तहम लोग कंप्यूटर बेडिटिंग करते हैं जब एटीज और नाइटीज करता सकता है जब आम लोग बना रहे थे ता आपके बास तो कैसे जोड़ा होगा वो जिटिंग कैसे होता था और नाइट जब आपका बेकर लोग भर करना पड़ता था आपने और थीसरे कैसेट मे उसको रेकॉर्ड करना होता था तो जब ये कैसेट का मटेरियल आपका उतना ही चाहिए था, इस पॉइंट में, कैसेट आप निकालिए, उसको लगाईए, उसकी लेबलिंग बहुत इंपॉर्टन थी, दूसरा कैसेट उठाईए, उसको डालिए, उसका नेक्स शॉट लीजिए, फिर वो पहला कैसेट है, उसमें वो दूसरा शॉट वापस है, बह इंसान को पता ही नहीं है कि मुबाइल फोन नहीं है, तो वो हेलो हेलो करता जाएगा अपने किसी कॉल स्टेशन में, एक मचली जो है, समुंदर में पानी के नीचे तैर रही है, उसका क्या मालूम कि बादल क्या चीज है, उसकी वो ख्वाइश भी नहीं है, लेकिन जिस द दिन आप कूदेंगे, और बादल देखेंगे, और सूरज देखेंगे, तो फिर आपकी तमन नहीं बदलेगी, तो हमें, आप उसमें रह रहे हैं, आज तो इसमें, कल किस तन से आपका कम्यूनिकेशन चेंज होगा, वो आप भी नहीं जाते हैं, मगर आप खुश हैं, आप को लगता है, भई नहीं नहीं चीज़ें आगी, बहुत फुर्ती से मैं करता हूँ, हम वैसे ही सोचते थे, हम सोचते थे कि हमारे जमाने में, हमारे से पहले, सब कुछ जो है 16 mm या 35 mm में शूट करना पड़ता था, आप शूट करते थे, मैंने माउंट एवरेस पे फिल्म वो फिल्म जो हमने शूट की, तो मुझे तीन महिने लगे कि मैंने शूट क्या क्या, क्यूंकि हम पहाडी पे थे, माउंट एवरेस पे, और वहाँ पे डिवेलप करने के लिए कोई जगा या गुंजाश नहीं थी, तो हमको वेट करना पड़ा जब तक कि हम बॉम्बे में लबारेटरी में वापस लट आए, और फिर हम देगें कि हमने शूट किया के नहीं, हमने कुछ एरियल शॉट्स भी लिये थे, माउंट एवरेस्ट के, एक हावाई जाज से, वो बहुत बढ़िया फिल्म थी, वचेंजरी पाल उस माउंट एवरेस्ट में, एक्सपिडिश खतम नहीं हुई, हम नहीं वापस लॉट आए, तो हम तक हमको पता नहीं था, हमने एक्चुली क्या शूट किया, आप तो एक एक सेकंड में आप सब कुछ देख सकते हैं, आपने क्या शूट किया, तो वो सब चीज, बट वो 16 mm का जमाना था, 35 mm का जमाना था, इसको मालमत देखते थे और कोई कालर करेक्शन करता था, यह तो रेडिमेट सब कुछ नहा गया है, तो हमारे नहीं तो बहुत तेज है, आप कहते हैं कि कैसेट जो है बहुत लंबा चौड़ा किस्सा है, लेकिन हमारे नहीं तो बहुत तेज था उस वारे जिग्यासा अपन करना आपक जो आपके सामने दिखता है तो आप युवाओं को क्या संदेश देना चाहते हैं तो युवाओं को तो हम कहते हैं कि आप गबराइये मत आप में जो आपकी जो तमन्ना है उसको आप छोड़िये मत आपके खिलाफ लोग कुछ भी कहें आप एक नई पेड़ी है आपका रास्ता नया है आप बलके हमें रास्ता दिखाएंगे और सच पूछिए मेरे लिए आज के दिन में मेरे जो कंपनी है जो मेरी जो टेलिविजन प्रड़क्शन की कंपनी है सारे यंग लोग है उसमें और उनके बगएर मैं तो आज कुछ काम ही नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मालूम है कि जिस तरह से वो सोच रहे हैं वो मैं नहीं सोच सकता हूँ जिस तरह कि उनकी आइडियाज हैं वो मेरे पास नहीं है मैंने जितना सीखा और किया है उस वकित तो मुबाइल फोन नहीं था उस वकित पोस्ट कार्ड्स थे और इनलेंड लेटर्स थे आज की जिन्दगी बिलकुल अलग है क्योंकि हमने याड है कि जब हमने सुर्भी शुरू किया तो एक चीज जो आपको मेजर करते हैं कि ओडियन्स का इटेंजिन स्पैन ओडियन्स कितना समय आपको देगी किसी चीज के लिए जब तक कि वो वहां से हटना चाहे तो बीस साल पहले हमने देखा चार मिनिट से जादा आपका सेग्मेंट नहीं हो सकता है और वो भी हमें लगा कि कितना कम वह चार मिनिट में कैसे बोलेंगे हम क्योंकि हमको आठ मिनिट चाहिए, दस मिनिट चाहिए, कम एज़ चाहिए, एक सेगमेंट करने के लिए चार मिनिट से जादा अच्छलिव चलता नहीं है वो तब की बात है आज चार मिनिट, चार सेकेंड भी नहीं आज कल एक नया वीडियो निकला है वो फ्रेम बाइ फ्रेम वीडियो है यानि कि कोई भी एक लड़का या बच्चा या लड़की बना रही है एक फिल्म तो वो एक एक शॉट लेती है और ये शॉट्स को जोड़ जाड़के आपका एक जो है वन सेकिंड वीडियो बनता है अब ये एक अलग है अब आप समझेंगे नहीं नहीं वो बहुत पहले वो ही अच्छा होता था आप कि तरा भी सोची अच्छा है हकीकत कुछ और है आपको पहुचना है आपको समझना है आपको पहुचाना है आपको इस अखिकत में और भी कम समय तो यंग लोग आपको बता सकते हैं तो हम कह रहे हैं कि यंग लोगों का चैलेंज है कि कितने कम समय में आप कितना जादा कह सकते हैं वो symbolic कहना जो है बहुत important है आज वो कहते हैं ना आपको 2000 लबजों की ऐसे लिखनी है आपको लगता है मुश्किल वो आसान है उसी चीज को 200 शब्दों में आपको summarize करना हो उसका निचोड निकालना हो वो मुश्किल होता है आप निचोड आपके हाथ में हैं आपके दिमाग से आया है तो ही आपकी सफलता हो सकती है जितना आप लंबा बोलेंगे उतना कम लोग आपके साथ देंगे तो यूथ का इतना ही है कि आप आपका फ्यूचर है आप बे जिजक कभी उस रास्ते से हटिये मत अतनी कन्विक्शन से आगे बढ़िये हम जैसे लोग आपके पीछे पीछे आए जाएंगे आपके पीछे आए जाएंगे आपके कस्तूरी कुंडल पसें रिग ठोड़े वनमा ही ऐसे घटिगट इराम है दुनिया देखे ना ही एसी विचारजारा के को लेकर आगे बढ़ने वाले हमारे आज के जो गेस्ट है फ्री सिथात काप जी उनसे बहुत कुछ सीखा हमने बहुत कुछ जाना और निरंतर खोच करने की जो टरृति है उसको भी समझा तो मैं जोती सेंग रोज अब टीवी की ओर से आपका बहुत बहुत आभार हर्थ करती धन्यवाद बहुत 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 शुक्तिया थैंक यू बही माच